Hello divine souls, welcome and welcome back to my channel. चलिए आज मैं यहाँ पर चेक करना चाहूँगी कि राइट नाउ आपके लिए क्या है गाइडेंस, ओके, क्या सुनने की राइट नाउ आपको ज़रूरत है, डिवाइन की तरफ से क्या है आपके लिए guidance. Okay, dissipating destiny, okay, आपकी जो करंट सिचुएशन है ना, इससे आप ज़रूर से बाहर आ जाएंगे, इससे आप ग्रो करेंगे। ओके, कभी-कभी ऐसा होता है कि हम हमारी लाइफ के जो पैटर्न्स होते हैं ना, उसमें स्टक हो जाते हैं, हम कंप्लेन बहुत ज़्यादा करते हैं, ब्लेमिंग एनर्जी में बहुत ज़्यादा रहते हैं कि मेरे साथ ये हुआ है, मेरे साथ वो हुआ है, और इसके बीच में क्या होता है, हम क्या बन सकते हैं, हम क्या कर सकते हैं, इससे हम हट जाते हैं। तो राइट नाउ अगर आप किसी के भी तरफ ब्लेमिंग एनर्जी रख रहे हो कि इसके वजह से मेरे लाइफ में ये सिचुएशन हुआ है, मेरे लाइफ के इस प्रॉब्लम के रीज़न वो है, मैं नहीं हूँ, तो सबसे पहले इस थॉट से ही बाहर आइए। ओके, आपको ये देखना है कि आपके लाइफ में आप क्या कर सकते हो। ओके, कंट्रोल अपने हाथ में लीजिए। जब तक आप दूसरों को ब्लेम करेंगे ना, जब तक आप अपनी लाइफ के जो, अम, स्टोरी आप दूसरों को कहते हो, वो जब तक आप कहते हुए रहेंगे, जब तक आप कंप्लेन करते रहेंगे ना, तब तक आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे। तो तभी कंप्लेन करना अभी के अभी बंद करें। ये सोचे, देखिए एकदम कम्प्लीमेंटिंग कार्ड्स है यहाँ पर। आपको ये समझना है कि जो कुछ भी हुआ है पास्ट में वो आपकी डेस्टिनी था। ओके, आप इससे आगे, अम, कुछ कर नहीं पाते थे, ये आपकी डेस्टाइन था, ये आपके कर्मा था जो आपको मिले हैं। ओके, और ये सोचते हुए सबको रिलीज़ करें, माफ़ करें और अपनी लाइफ में अपनी डेस्टिनी को खुद क्रिएट करने की कोशिश करें। जब आप एक्सेप्ट कर लेंगे कि मेरे लाइफ में मेरी कर्मा मैंने फेस किया है, तो आप खुद के हाथ में रिस्पॉन्सिबिलिटी लेंगे और आप अपनी लाइफ के पैटर्न को खुद ट्रांसफॉर्म करने की कोशिश करेंगे। ओके, तभी जाकर डेस्टिनी में जो आपकी लिखे है, जो अच्छे, अम, बहुत कुछ लिखा है, जो आप डिज़र्व करते हो, वो सब कुछ आपको मिलेगा। सबसे पहले आपको कंप्लेन करने से, ब्लेम करने से और अपनी स्टोरी को बार-बार रिपीट करने से आपको खुद को स्टॉप करनी पड़ेगी। ओके, और जो आप कर सकते हो उसके ऊपर आपको फोकस करनी है, अपने आप को आपको देखना है, अपने आप पर आपको फोकस करनी है। ओके, तो यही आपको राइट नाउ सुननी है डिवाइन की तरफ से, यही है मैसेज आपके लिए।